क्रिशिक कानूनों को लेकर विरोध में जुटे हुए हैं किसान, जीहां नौजवान भारस सभा और पंजाब स्टूडियो यूनियन का कहना है कि केंदर सरकार जो किसान विरोधी कानून लेकर आई हैं, हम इसे पूरी तरह से नकारते हैं हम इसे लागू ही नहीं होने देंगे, उन्होंने यह भी कहा कि यहां कानून किसी के पक्ष में नहीं है, इससे जुड़ी सभी वर्ग के लोगों को कोई भी लाब नहीं होगा उन्होंने लगबग दो घंटे नहरू पार्क प्रताप रोड मोगा में स्थित आर एसस दफ्तर का घिराफ जारी रखा उनका कहना है कि जितने भी केंदर सरकार के समर्थन में है हम सब का विरोध ऐसे ही करते रहेंगे पता दें कि यहां किसान पिछले एक अक्टूबर से धरने पर बैखे हुए हैं इनके साथ 31 संगटनों का समर्थन है मोगा में 6 जगा पर लगातार धरना प्रदर्शन जारी है किसानों का कहना है कि जब तक केंदर सरकार हमारी बात नहीं सुनती तो हम यह प्रदर्शन और भी टेज करेंगे मोहन सिंग ओखल पंजाब स्टूडियो यूनियन के प्रभारी ने बात करते हुए कहा देखे मोगा से राजू कीजा रेपोर्ट रखे मोगा से राजू कि जब तरह को आओ ते पोल्स पूरी मुस्ताइद ते इनने दिनिगरानी राख दे हुए ते एदर एक पासों आरे ने नोजवान सबा ते किसान जत्ते बंदियां पार्तिय किसान जूनियन ने बीजीपी दे नाड जिनियां भी पार्टियां समर्थन डर्दियां ने उनना सारे आदा किरावदा फैसला कीता है ते ओस अज एथे आप दा परताव रोड दे मोगा परताव रोड जो की नेरू पारग दे नाड उनना दा आरे सस्दा दाफ्तर है ते ओथे आप दा पूरा दो केंटे लगपाग उनना दा क्राहो अज पीता गया मोहन सिंग औरका मैं पंजाब स्टूडेंट्स उनियन दा जला परदाना अज साथा आई दो जसे बंदियां वलो प्रोटेस्टा नौजवान पारत सवादी पंजाब स्टूडेंट्स उनियन वलो क्योंके पिछले दिनी मोधी सरकार जड़ा काले करून लेके आई या खेत जम्हूरियत दा कान करते हैं उन्हाने तकेनल पास कीते हैं जन्हान दा पूरे देश्च वरोध हो रहा है के साथे गरीब हिंदू प्रामानों भी सिखांदे खलाफ जा मुसल्माना दे खलाफ लड़ाव लड़ाउन दिया साशा राच लिया वसी काम्याब नहीं होन दे मा करता है कि अग दोने उन्हाने भी मुखन सिखांदे खला आपके लिजया सार फी ऑल़ाव लड़ाव लड़ावर फिज्चर आपकल मु внизलंान काओ ममें राजी जffic्वरो हो रोड़लफ होना थे भी सिखांदे खने खलाफ ने मुसल्मान दे खिखांदे खिला बात्त भारत्